Assalam Alaikum दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक extension आप घर में ख़ुद कैसे तैयार कर सकते हैं। आपने मार्केट से एक extension board ले लेना है और आपने एक वायर ले लेनी है, आपको जितनी ज़रूरत हो, एक शू ले लेना है मार्केट से। ये देखें, पहले आपने इस extension के ऊपर पेच है उसको खोल लेना है। खोल के इसके बाद आपने तार के एक सिरे की इंसुलेशन को रिमूव कर लेना ऊपर से, अच्छी तरह रिमूव करके फिर आपने इस extension के अंदर टर्मिनल होते हैं, आपने उसके ऊपर इसकी एक वायर को लगा देना।
ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਵਕੂਫ ਹੀ ਹੈ।
जो वायर बटन के साथ अटैच टर्मिनल होगा उसके ऊपर आप रेड वायर को लगाएंगे। जो दूसरा डायरेक्ट जा रहा है अंदर नीचे सॉकेटों की तरफ, उसमें आपने ब्लैक वायर को अटैच कर देना है। ये देखिए, मैंने दोनों वायरों को लगा दिया। मैं दोनों वायरों को लगा के इनके नट वगैरह टाइट करूँगा। इनके बाद अब मैं वायर की ग्रिप करूँगा। जब भी आप extension को खींचेंगे तो आपकी अंदर से वायर टूटेगी नहीं। अंदर से मैंने ये क्लिप वगैरह टाइट कर दिया है। ये देखें, हमारा ये क्लिप टाइट हो गया। आप घर में बड़ी आसानी से, बड़ी इजी से के साथ ये extension बना सकते हैं। ये कोई मुश्किल काम नहीं है। ये देखो, मैंने extension के अंदर कनेक्शन कर लिया है और अभी इसको बंद करूँगा। इसके पेच वगैरह जो ऊपर लगने हैं उनको लगा के सबको टाइट कर दूंगा अभी। ये देखें, पेच लगाना मैंने शुरू कर दिया। ये पेच लग चुके हैं अभी। ये देखें, फाइनली लग गए हैं। और अब हमने इसके दूसरे सिरे को शू लगाना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा आपने कैसे लगाना है। ये शू है, पहले आपने वायर के सिरे से इंसुलेशन को रिमूव कर लेना है। ये देखिए, रिमूव करके ये अंदर से कॉपर वायर निकल आई बाहर। अब आपने शू को ओपन कर लेना है। शू को ओपन करने के बाद ये इसके अंदर ग्रिप होती है, इसको आपने वायर के अंदर डाल लेना है। फिर शू के आपने पेच को ओपन करना है और उसके अंदर वायर रख के इसके पेच को टाइट कर देना है। ये देखें, मैंने पहले काली वायर को टाइट किया, अब मैं इसकी रेड वायर को करूँगा। इस तरह हमारा शू के अंदर कनेक्शन extension के इस तरह होते हैं। अब मैं इसकी बॉडी को फिक्स करूँगा शू की को। ये देखें, मैंने शू को फिक्स कर दिया। ये देखिए, मैंने इसका बाहर वाला पेच को भी टाइट कर दिया। ये देखो, फाइनली हमारी लीड बन के तैयार हो गई है, चल चुकी है। ये देखें, मैंने बटन को प्रेस किया, लाइट ऑन हो गई। मैंने बटन को फिर प्रेस किया, लाइट ऑफ हो गई। एक दफ़ा इसको पुश करेंगे ऑन करेगा, दूसरी दफ़ा पुश करेंगे।